जय हिंद दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है Mr.Scalper की एक और नई वीडियो में और मैं हूं आप सभी का दोस्त संचित। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं BANKNifty के बारे में। BANKNifty में हमारा आज के लिए क्या व्यू था, किस तरीके से मार्केट ने उन लेवल्स को फॉलो किया है, कल के लिए कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स है, सारी चीज़ें हम इस वीडियो में जो है वो डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबा देना और इस वीडियो का लाइक ही हम रखते हैं 2000 लाइक्स, जो कि आप पूरा कर ही देते हैं। चलिए अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। अ, तो दोस्तों बहुत ज़बरदस्त वॉलेटिलिटी BANKNifty में स्पेशली आज के दिन हमें देखने को मिली है। सुबह टेलीग्राम ग्रुप पे मैंने आप लोगों को एक रेजिस्टेंस लेवल दिया था BANKNifty का 37,250। ओपन हुआ इसी लेवल से रिजेक्शन लेके उसके बाद नीचे की साइड जो है वो जाने लगा। इस लेवल पे एक बार ऊपर गया था बट वही है जो हमारा रूल है, 5 मिनट की 2 कैंडल क्लोज या 15 मिनट की एक कैंडल क्लोज, वो हमें नहीं मिली और इस लेवल से रिजेक्ट होके BANKNifty नीचे की तरफ जाने लगा। और इंपॉर्टेंट लेवल क्या था जिसकी हमने कल बात करी थी, देखिए मैंने आप लोगों को इंपॉर्टेंट लेवल बताया था 36,900 से 800 की रेंज। मार्केट टेक्निकली कल मैंने आप लोग को एक चीज़ बोली थी, अगर इस रेंज के नीचे जाता है, इन लेवल्स के नीचे जाता है तो मेरे को 36,550 और 450 जो हमारा लास्ट टाइम जब हम, अ, लास्ट वीक ट्रेड कर रहे थे या उससे पहले भी हम ट्रेड कर रहे थे जब मार्केट एक कंसोलिडेशन में था, ये लेवल जो है ये बहुत इंपॉर्टेंट और क्रिटिकल लेवल था मार्केट के लिए। तो अगर मार्केट को ब्रेकआउट देना था, ऊपर की साइड जाना था, तो मार्केट जो है इस लेवल पे सपोर्ट बना के ऊपर की साइड ब्रेकआउट दिया उसने 2 हफ्ते पहले। उसके बाद ये जब रिटेस्ट करने आया, पहला सपोर्ट लेवल 36,900 का, वहां से ब्रेकडाउन होके कोई सपोर्ट नहीं था, 400 पॉइंट का आपको सीधा फॉल आज के दिन देखने को मिला है जो हमने कल बात करी थी। अब लेवल टू लेवल बहुत ज़्यादा लोगों के मेरे पास मैसेज आ रहे थे कि, अ, भाई आज बहुत अच्छा प्रॉफिट हुआ BANKNifty में, अ, लेवल टू लेवल जिन्होंने खेला है। वही मैं आपको बोलता हूँ, ऑप्शन में अगर आपको थोड़ा सा भी प्रॉफिट कमाना है आपको लेवल टू लेवल जाना पड़ेगा। स्टॉप लॉसेज अगर आपसे वॉल-, इस वॉलेटिलिटी में नहीं संभलते, जो कि मैं आपको बता रहा हूँ बार बार, प्लीज़ क्वांटिटी कम कर दीजिए क्योंकि वॉलेटिलिटी इतनी है, आप सही ट्रेड में एंट्री लेने के बाद भी निकल जाओगे। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो नीचे जाते हुए मार्केट में शॉर्ट कर रहे थे, उसके बाद भी उन्हें लॉस हुआ। क्यों? क्योंकि वॉलेटिलिटी इतनी ज़्यादा थी, क्वांटिटी उन्होंने अपनी एपेटाइट से ज़्यादा उठा ली थी, तो ये जो हल्के फुल्के जिटर आते थे ऊपर नीचे के, उसमें उनका स्टॉप लॉस जो है वो निकल जाता था या लॉस में वो लोग बुक करके निकल जाते थे डर के मारे। पहली चीज़, जब मार्केट ऊपर जा रहा था इसमें भी इतने जर्क आए, जर्क कर करके मार्केट ऊपर गया है, वॉलेटाइल होके ऊपर गया है, इसमें भी बहुत सारे लोग सही पोजीशन में थे, लोगों ने यहाँ पे एंट्री ली है, लोगों ने यहाँ पे एंट्री ली है, लोगों ने यहाँ पे एंट्री ली है, बट कोई भी यहाँ तक होल्ड नहीं कर पाया और यहाँ तक भी होल्ड नहीं कर पाया। लोग लॉस काट काट के निकले हैं क्योंकि वॉलेटाइल मार्केट में वो लोग क्वांटिटी ज़्यादा ले लेते हैं, उनकी रिस्क एपेटाइट उतनी नहीं रहती और उस चक्कर में वो लॉस देखते हैं, ठीक है, लॉस में एम टू एम जब वो देखते हैं तो उनकी हालत ख़राब हो जाती है, तो उसके बाद वो निकल जाते हैं। तो ये सबसे बड़ा पॉइंट है as an option trader, option buyer. बहुत लोग, कुछ लोग मैसेज कर रहे थे कि यार लेवल्स काम नहीं कर रहे हैं। आप खुद देख सकते हैं आज के दिन किस तरीके से लेवल्स ने काम किया है, कल के दिन किस तरीके से काम कर रहे थे लेवल्स। तो लेवल हमेशा काम करते हैं, ये लेवल कोई मैं अपने मन से नहीं बनाता, ये बस आपको ढूंढने आने चाहिए और उस हिसाब से अगर आप लेवल टू लेवल प्ले करोगे तो आपको प्रॉफिट ही होता है, मार्केट में लॉस होने की प्रोबेबिलिटी बहुत कम होती है, पहली चीज़। तो इम्पॉर्टेंट चीज़ अब क्या है, हमें कल के लिए क्या देखना है। इस वक्त एस जी एक्स nifty हल्की फुल्की नेगेटिव स्टार्ट के अंदेशा इस वक्त दे रहा है। अगर हम कल, अभी जो प्रोविजनल क्लोजिंग हुई है वो thirty seven two hundred thirty five के पास हुई है, तो इम्पॉर्टेंट अब क्या होगा, BANKNifty अगर इस स्विंग को होल्ड करता है thirty seven thousand one hundred and twenty, ठीक है, ये अपना एक रेजिस्टेंस था, ये अब एक सपोर्ट की तरह एक्ट करेगा, ठीक है। तो thirty seven thousand one twenty हमारे लिए कल एक सपोर्ट बन के रहना चाहिए अगर हम हल्की फुल्की नेगेटिविटी के साथ स्टार्ट करते हैं या फिर फ्लैट ओपनिंग हमें देखने को मिलती है। तो thirty seven thousand one twenty और thirty seven thousand two fifty आपके लिए एक दो सपोर्ट जोन होने चाहिए। ये एक सौ पॉइंट डेढ़ सौ पॉइंट की रेंज है जहाँ पे आपके जो है इंडेक्स को सपोर्ट मिलेगा BANKNifty को। ऊपर ये कहाँ तक जा सकता है, अभी अगर हम ऊपर की साइड की बात करें तो एटलीस्ट हम लोग thirty seven thousand four hundred and fifty से लेकर 500 की रेंज जो है वो दोबारा से रिटेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि डेटा कुछ इस प्रकार से बन रहे हैं स्पेशली BANKNifty में, जो कि बहुत इंटरेस्टिंग है। अगर वर्ल्ड मार्केट से हमें सपोर्ट मिलता है, अभी वर्ल्ड मार्केट थोड़ा ऊपर से हल्के हुए हैं, डाउ जोन्स की अगर मैं बात कर रहा हूँ तो बात करते करते नीचे जा रहा है, बट देखते हैं वो तो शाम को पता चलेगा किस प्रकार से वर्ल्ड मार्केट बंद होते हैं, क्या होता है। वर्ल्ड मार्केट अगर सपोर्ट देता है तो BANKNifty यहाँ से एक अच्छी शॉर्ट कवरिंग का कैंडिडेट बनता है। क्यों? अगर हम BANKNifty के डेटा देखते हैं यहाँ पे इस वक्त 37,000 से लेकर 37,200 तक अगर आप देखें, दबा के कॉल राइटिंग करी गई है। 51,000 के आसपास call writers in the money writing आज, मतलब इन द मनी क्या, बहुत लोग बोलेंगे कि इन द मनी राइट करके गए हैं। मेरे हिसाब से जब मार्केट नीचे था उस वक्त उन्होंने राइट किया है। मार्केट इतना शार्पली रिकवर किया है कि उसने मार्केट ने इन कॉल राइटर्स को ट्रैप किया है, ठीक है। तो अब ये अगर वर्ल्ड मार्केट से थोड़ा भी सपोर्ट मिलता है तो बहुत एग्रेसिव शॉर्ट कवरिंग का कैंडिडेट BANKNifty बनेगा, क्योंकि भर भर के इसमें शॉर्ट्स भरे हुए हैं।
सैंतीस हज़ार के ऊपर लगभग तैंतीस थर्टी थ्री थाउजेंड के आसपास ओपन इंटरेस्ट आज के दिन ऐड हुआ है। Fifty one thousand overall open interest बन चुका है कॉल्स का। Thirty seven one hundred two hundred पे देखें तो फिफ्टीन थाउजेंड और थर्टी फोर थाउजेंड के आसपास का ओपन इंटरेस्ट बन चुका है। Thirty seven thousand three hundred four hundred पे भी थर्टी फोर थर्टी फाइव और फिफ्टी नाइन थाउजेंड जो कि सेकंड हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है कॉल्स का, वो थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे अभी बना हुआ है। तो अगर आप थर्टी सेवन थाउजेंड के कॉल राइटर्स की बात कर रहे हैं तो वो उतने ही हैं जितने थर्टी सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड के आसपास हैं। तो काफ़ी बड़ी मात्रा में कॉल राइटर्स फंसे हैं आज के दिन। अब ये जो शार्प अपमूव BANKNifty में आया है, तो अब इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है, सपोर्ट की बात करें तो थर्टी सेवन थाउजेंड की पुट्स में लगभग सिक्सटी थ्री थाउजेंड का ओपन इंटरेस्ट है। स्ट्रॉन्ग सपोर्ट की तरह ये एक्ट करना चाहिए। देखिए अब मार्केट ने इतने सपोर्ट बना लिए हैं कि नीचे जाने में इसे अब दिक्कत होगी, स्पेशली इस वीक तो इस एक्सपायरी पे, क्योंकि ये थर्टी सेवन थाउजेंड के बाद भी thirty seven thirty six thousand nine hundred eight hundred एक सपोर्ट रेंज हमें देखने को मिलेगी और थर्टी सेवन थाउजेंड पे पुट राइटिंग काफ़ी अच्छी हो चुकी। तो लोअर एरिया में आप तभी जाएंगे जब हम थर्टी सेवन वन हंड्रेड ट्वेंटी को तोड़ेंगे। थर्टी सेवन वन हंड्रेड ट्वेंटी के नीचे हम लोग थर्टी सेवन नाइन हंड्रेड और एट हंड्रेड पे दोबारा जाएंगे, पर दोबारा से सपोर्ट लेके ऊपर की साइड आने की कोशिश करेंगे क्योंकि मार्केट उस प्रकार का बन रहा है। देखिए डेली चार्ट में अगर आप देखें, अब मार्केट कुछ नहीं कर रहा। मार्केट ने इस रेंज का ब्रेकआउट दिया, इस रेंज का रिटेस्ट किया और उसके बाद अब मार्केट ऊपर जाने की कोशिश कर रहा है। बहुत स्ट्रॉन्ग हैमर कैंडल एक BANKNifty ने बनाई है, जो कि जनरली इतनी स्ट्रॉन्ग कैंडल बहुत कम देखने को मिलती है। तो बहुत अनयूजुअल मूवमेंट हुई है आज के दिन, इसमें कोई दो राय नहीं है। ऊपर की साइड का मोमेंटम अब 250 के ऊपर निकलेगा, सस्टेन करेगा तो हमें 450, 500 तक का देखने को मिल सकता है। तो इन लेवल्स पे ऊपर आपको नज़र रखनी है BANKNifty के अंदर, ठीक है सर। तो ये हमारा BANKNifty का व्यू हो गया। अब थोड़े स्टॉक्स देख लेते हैं। अब अगर मैं स्टॉक्स की यहाँ पे बात करता हूँ, रिलायंस डेली चार्ट जो हम कल बात कर ही रहे थे, रिलायंस स्ट्रॉन्ग है जब तक 2390 के लेवल के नीचे नहीं जाता या फिर 2370 के नीचे भी नहीं जाता। आज स्ट्रॉन्ग अपमूव हमें देखने को मिला रिलायंस के ऊपर। अगला लेवल क्या है, 2417, 1417 के ऊपर निकलेगा तो फ्रेश एक अपमूव आएगा। इंपॉर्टेंट लेवल रेजिस्टेंस जो पहला आता है वो चौबीस सौ दस का आता है। 2410 और 2417 इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रिलायंस के लिए हैं। एच डी एफ सी ने हम कल बात कर ही रहे थे, तेईस सौ चौंतीस का लेवल, 2734 का लेवल इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, यहाँ से बाउंस मिला है। अब क्या है, 2785 के ऊपर अगर H D F C sustain करता है तो 2808 तक का मोमेंटम ऊपर की साइड देखने को मिल सकता है। एच डी एफ सी बैंक, देखिए मैं आपको कल बोल रहा था इसके लिए कोई सपोर्ट नहीं है जब तक ये इस रेड एरिया में नहीं आता, और आज इसने इस रेड एरिया में आया और इस एरिया में आके टेस्ट किया और एक हैमर काइंड फॉर्मेशन बनाई है। अच्छी चीज़ है, इस हैमर का अगर टॉप कटता है कल 1570 का इंपॉर्टेंट लेवल है, ये अगर टॉप कटता है तो एक से दो दिन काफ़ी स्ट्रॉन्ग जो है H D F C bank जो है इस रैली को लेड कर सकता है, स्पेशली BANKNifty में। तो इसको वॉच आउट आपको करके रखना है, फिफ्टीन सिक्सटी नाइन, फिफ्टीन सेवेंटी का लेवल।
एक्सिस बैंक की बात करें, बिल्कुल BANKNifty की जो हैमर कैंडल है उसका एक शेडो आप इमेज देख सकते हैं यहाँ पे। 801 के ऊपर निकलेगा तो 807 और उसके बाद 817 तक के मूव हमें देखने को मिलेंगे। आईसीआईसीआई बैंक की बात करें, हमारे 690 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट था, बिल्कुल उसके आसपास से रिवर्सल मारा है, अभी स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग दी है। बड़ी तेज़ी अब कहाँ पे हमें देखने को मिलेगी, ये लेवल के ऊपर जब आईसीआईसीआई बैंक सस्टेन करेगा। 717 के ऊपर अगर आईसीआईसीआई बैंक निकलता है तो 700, मेरे हिसाब से 727 तक जो है वो बिना रुके यहाँ से आईसीआईसीआई बैंक जा सकता है। वॉच आउट इस पे करके रखना है। इंडसइंड बैंक बहुत स्ट्रॉन्ग जो है आज एक रिबाउंड मिला है। 1120 एक इंपॉर्टेंट लेवल है, 1120 के ऊपर अगर रहता है तो अच्छी तेज़ी आगे भी बनी रहेगी। अब अगर कल के आज का जो है डे हाई काटता है, मतलब 1142 का लेवल अगर निकालता है इंडसइंड बैंक, तो हमें एक ऊपर की साइड का मोमेंटम इंडसइंड बैंक में भी देखने को मिल सकता है। बजाज फाइनेंस ब्रेकआउट जो हम कल बात कर रहे थे, 7680 का लेवल जो है इसने ब्रेकआउट दिया है। इस पोलन फ्लैग का टारगेट मेरे हिसाब से जो बन के आ रहा है वो लगभग 7900 से 8000 के लेवल्स जो हैं वो बजाज फाइनेंस में बन के आ रहे हैं। कोई अगर डिप मिलेगा तो इसे सपोर्ट 7680 पे स्ट्रॉन्ग सपोर्ट मिल के जो है वो देखने को मिलेगा। बजाज फिनसर्व दोनों बजाज में साथ में जो पोलन फ्लैग का हम कल बात कर ही रहे थे, ये दो आप लाइनें मार्क कर लीजिए, जिधर भी ब्रेकआउट हो उस साइड का आप ट्रेड में घुस जाइएगा। 17,300 जो है एक इंपॉर्टेंट लेवल है अब सपोर्ट के लिए। अब इसका जो अगला टारगेट जो बन के आ रहा है वो बन के आ रहा है एटलीस्ट 17,800 तक जो है वो बजाज फिनसर्व ऊपर की साइड जा सकता है। आईबुल हाउसिंग फाइनेंस की बात कर रहे हैं, इंपॉर्टेंट सपोर्ट के पास आ चुका है। यहाँ से अगर इसे बाउंस लेना है तो यहीं से बाउंस लेगा, वरना और स्ट्रॉन्ग मंदी आ सकती है और इसे 190 की तरफ लेके जा सकती है। मारुति में जो खराब रिपोर्ट आई थी उसकी वजह से मारुति नीचे की तरफ आ रहा है, ठीक है। इंपॉर्टेंट सपोर्ट है अब 6600, ठीक है, 6750 और उसके बाद 6600, तो 6750 के नीचे फ्रेश मंदी जो है वो इसमें देखने को मिलेगी। डीएलएफ में कल हमने बात करी थी, डीएलएफ एक इंपॉर्टेंट ट्रेंड लाइन सपोर्ट के पास खड़ा है, यहाँ से बाउंस लेगा। अगर ये लेवल लाइन तोड़ता है तो इसमें वीकनेस आएगी 300 तक। दोबारा से ट्रेंड लाइन से बाउंस लिया है, अब 335, 334 इंपॉर्टेंट लेवल है, इसके ऊपर दोबारा निकलता है तो दोबारा से 349 तक के लेवल जो है वो टेस्ट कर सकता है। आईटी जिसने बहुत ज़्यादा संभाला आज के दिन, अब टीसीएस में 3880 का लेवल बहुत क्रूशियल है, इसके ऊपर फ्रेश बाइंग जो है वो देखने को मिल सकती है। अगर आप इन्फोसिस की यहाँ पे बात कर रहे हैं तो देखिए इन्फोसिस में एक यहाँ पे स्ट्रॉन्ग पैटर्न बन रहा है और यहाँ पे एक इसका एक रेजिस्टेंस आ रहा है, ठीक है। अगर मैं इन्फोसिस की यहाँ पे बात करता हूँ, सारे जो पैटर्न हैं उसको हटा देता हूँ। इंपॉर्टेंट लेवल क्या है, अब इंपॉर्टेंट लेवल है इन्फी का, वो है 1725 का। 1725 अगर निकलता है तो हम 1735 और 17,050 तक जो है वो 1750 तक जो है वो ऊपर की साइड जा सकते हैं इन्फोसिस में। तो दोस्तों आशा करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। मिलता है आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much for watching guys. जय हिंद, वंदे मातरम।